हेलो हाई नमस्ते आदाव सलाम वेल्कम तो माई यूटूब चैनल जुगाड हिंस सो फ्रेंड इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक आप के बारे मताना चाहता हूं जिसके मदद से आप जो है सेविंग्स करके कुछ पैसे अर्न कर सकते जिया दोस्त आपने पिल्कुल सही दोस्ता कुछ परशंटेज वह रखैंगे और आपको रिटर्न करेंगे सेविंग्स बहुत ही这么 मैंन में जितना वी आप सेव करना चाहते हैं आप कर सकते हैं डोस्तो PRO सेविंग सब्सक्राइब कैसे निकाल सकते संपगर सकते सब्सक्राइब करें कैसे ये ये वी मैं बताऊं कर्oux नहीं दिए है इस एप के बारे मिं आप जैसे ही search करेंगे easy money तो आपको ये app मिल जाएगा जो कि आप देख सकते है इसका अच्छा खासा rating है प्लस आपका download देख सकते है कितने लोगों ने इसे download कर चुका है ये app पढ़िया है अब मैं आप लोगों को इसका goal settings करके दिखाओंगा कि कैसे आप goal setting करके आप earn कर सकते हैं तो ये वीडियो में आप देख लिजाएगे कैसे आप इसको goal बना सकते हैं और कैसे आप return high ले सकते हैं मैंने भी एक goal बनाया जो कि आप देख सकेंगे के आगे वीडियो में चलिए फटा-फट उस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आप ये आप को open करके मैं दिखा देता हूं यहां पर आप देख सकते हैं माई goals में मैंने दो goals मैंने setting करके रखा है new phone का जो कि आप देख सकते हैं 2000 है जो amount मेरा तो सबसे पहले मैं transaction दिखा देता हूं कि कितना मैंने transaction किया है तो यहां सबसे पहले मैं transaction जो आप देख सकते हैं आप यहां पर देख सकते हैं सबसेंटीन हंडरेट 50 रूपिज का मैंने transaction किया था overall 252 और week और overall जो मुझे अभी तक जो interest मिला करके जो पैसे अभी जो savings हुए है 1888 रुपे हुए है और इस तरह प्लस icon पे आप click करके यहाँ पे आप goal setting कर सकते हैं यहाँ प्लस के icon पे click करके आप goal को setting कर सकते हैं यहाँ पे आप जैसे setting करेंगे तो फिर आपको जो एक चैट के जैसा feeling आएगा यहाँ पर अपना goal setting जो भी goal aim है वहाँ पे आप select करेंगे जैसे कि मैं यहाँ पे vacation select करता हूँ vacation select करने के बाद आप जो भी goal जितना भी amount आप set करना चाहते हैं मुझे इतना amount का goal set करना है तो उस amount को आप type करेंगे तो यहाँ मैंने goal को vacation select कर लिया और vacation जो है already मेरे goal पे है तो यहाँ पे another name पूछ रहा है कि आप अगर दूसरा name देना जाता है तो चलिए कुछ name देते है और goal amount जो भी है उसे select कर देते है तो यहाँ पे एक name देते है यह यहाँ पे amount पूछा जा रहा है कितना amount का goal आपका रहना चाहिए तो मैंने 10,000 दे दिया और यह 10,000 आप weekly या monthly goal को save करना चाहते है वो आप select कर ले monthly या weekly आपके accordingly save कर ले और यहाँ पे जो आप देख सकते है per month या भी per week कितना रुपय आपको select कर देना है वो आप देख सकते है यहाँ 600 मैंने select किया तो 17 month जो है total लगेंगे अगर तो इस तरह आप छोटे चोटे amount को मिला करके एक goal को achieve कर सकते है जो भी आपका goal हो तो यह आप बहुत ही बहतरीन साबित हो सकते है अगर आप saving करना चाहते है और in mutual fund में आपके पैसे savings की हुए पैसे को लगाना चाहते ह है तो यह आप यूज कर सकते हैं बाइदे वे अगर आप mutual fund के बारे में अगर जानना चाहते है तो next video में लाओंगा जिसमें मैं mutual fund को कैसे आप invest कर सकते हैं easy manner में without पेपरवर्क आप easily mutual fund में invest कर सकते हैं तो mutual fund से related video जो है next video में लाऊंगा और उसमें मैं सारा details बताऊँगा कि mutual fund में आप कैसे invest कर सकते हैं और mutual fund में कैसे आप earn कर सकते हैं interest as return आप कैसे gain कर सकते हैं high returns तो दोस्तों आप यह चोटे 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 अमांट जो है सेव करके आप एक कोल को अचीव कर सकते हैं यह आप आपके लिए साबित अच्छा साबित हो सकता है अगर आप सेविंग करना चाहते हैं तो सेविंग किया गया पैसे को आप जब चाहे तब निकाल सकते हैं यहां प आयप की यही खासियत है कि आप जब चाहे ताप आसे निकाल सकते हैं तो mutual fund में इस से आसान तरीका आपको सेविंग का नहीं मिलेगा डिरिक्ली अगर mutual fund में आप invest करना चाहते तो next video का वेट कर सकते हैं नेक्स्ट रूडियो जल्दी आने वाली है। चलिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही नेक्स्ट रूडियो मिलते कुछ और टिप्स और ट्रिक्स और आइडियाज और वीडियो के साथ तब तक लिए टेक केर।